दोस्तों, अगर आपका भी आधार कार्ड खो गया है और आपके पास आपके आधार कार्ड की कोई भी डिटेल नहीं है, मतलब कुछ भी नहीं है, सब कुछ खो गया है, तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे सिर्फ आप अपने नाम की मदद से अपने आधार कार्ड नंबर को निकाल सकते हो और आप अपने आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अपने नाम की मदद से अपने आधार कार्ड को निकालने का पूरा प्रोसेस मैं आप सभी को आज के इस वीडियो में बताता हूँ। ये देख सकते हो दोस्तों, मैं यहाँ पे आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुका हूँ, जिसका लिंक आप सभी को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस पे आप क्लिक करके डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ सकते हो। यहाँ पे आने के बाद आपको सबसे पहला एक ऑप्शन मिल जाता है माई आधार का। इस पे आप जैसे ही क्लिक करोगे या फिर अपना कर्सर ले जाओगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो ये जो हमारा तीसरा रो है, इसमें हमको एक थर्ड नंबर पे एक ऑप्शन मिल जाता है रिट्राइव लॉस्ट और फॉरगेट UIDAI, मतलब कि यहाँ से आप अपने आधार कार्ड को फॉरगेट कर सकते हो। तो डायरेक्टली आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे मांगेगा आपका नाम और आपके आधार से रजिस्टर मोबाइल नंबर, और उसके नीचे डालना है आपको अपना कैप्चा। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने डिटेल यहाँ पे भर दिया है। डिटेल भरने के बाद आपको सिंपली सेंड ओटीपी वाले बटन पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही सेंड ओटीपी वाले बटन पे क्लिक करोगे तो आपके आधार से रजिस्टर मोबाइल नंबर जो भी रहेगा उस पे एक सिक्स डिजिट का ओटीपी आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे अपना ओटीपी डाल देना है जो भी आपके मोबाइल नंबर पे आया हुआ है। जैसे ही आप ओटीपी डालोगे तो आपको ये जो सबमिट वाला बटन है इस पे क्लिक कर देना है और इस पे क्लिक करते ही आपका जो आधार नंबर है आपके फोन नंबर पे सेंड हो जाएगा और आपके आधार कार्ड का लास्ट फोर डिजिट आपको यहाँ पे शो भी हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने आधार नंबर को फॉरगेट कर सकते हो और सिर्फ अपने नाम की मदद से अपने आधार कार्ड को अपने मोबाइल नंबर पे सेंड कर सकते हो। आपके फोन में मैसेज में आ जाएगा, मैं यहाँ पे मैसेज भी शो कर दूंगा और उसके बाद आप अपने आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो। आधार कार्ड को डाउनलोड करना अगर आपको नहीं आता है तो उस वीडियो का लिंक मैं आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हो कि आधार कार्ड को कैसे डाउनलोड किया जा सकता है। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूं आप सभी को ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो। वीडियो में अगर आपको कुछ समझ नहीं आता तो मेरे को कमेंट करके जरूर बताएगा। बाकी आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।